आज की वीडियो में हम बनाएँगे पाँच मिनट में कुछ क्रिस्पी बनने वाला। तो आलू से बनाएँगे हम बहुत ही क्रिस्पी स्नैक्स। तो यहाँ पर देखिए मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। तो मैंने इनको धोकर अच्छे से इनका छिलका निकाल लिया है और ये कच्चे आलू हैं एकदम से। तो इनको इस तरीके से कटिंग करना, ना ज़्यादा मोटे साइज़ के और ना ही ज़्यादा पतले। तो देखिए इस तरीके से काटा है मैंने इनको। तो इनको डाल लिया है एक बड़े से बर्तन में। तो इसमें मसाले ऐड करेंगे, नमक डालेंगे एक चम्मच और आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और एक चम्मच डालेंगे मिर्च पाउडर और अब डालेंगे इसमें धनिया पाउडर और हींग। तो बहुत ही झटपट से बनने वाले स्नैक्स आलू के हैं ये। और आप कुछ चटपटा खाने का मन है तो आप इसे पाँच मिनट के अंदर बनाकर खा सकते हैं। तो अब इसमें डाला ऊपर से मैंने चाट मसाला। तो इन मसालों को आलू पर अच्छे से मिक्स करेंगे इनको। तो ये देखिए इस तरीके से सभी मसाला है जो आलूओं के ऊपर अच्छे से लग गया है। ये देखिए, तो ये देखिए है ना कितने ज़बरदस्त रेसिपी। तो अब इनको करेंगे साइड में। और यहाँ पर देखिए मैंने साथ ही है जो सूजी ली है, तो थोड़ी सी सूजी है ये। और अब क्या करेंगे, साथ ही मैंने एक पैन लिया है, इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल। और अब जो हमने ये आलू के स्नैक्स काट कर रखे हैं, ये सूजी पर इस तरीके से सूजी में लगाएँगे और सीधा डाल देंगे पैन के अंदर। तो जितने आराम से आ जाए आलू उतने डाल लेंगे। तो सूजी पर सूजी को इस तरीके से लगाते जाएँगे आलू पर और इस तरीके से फ्राई कर लेंगे इनको। तो बहुत ही आसान है और झटपट से बन जाते हैं इस तरीके से। और अब इनको पलट देंगे एक साइड से। तो इनको एकदम क्रिस्पी फ्राई होने देंगे पाँच मिनट के लिए, तब तक इनके ऊपर एक सुनहरी सी परत ना आ जाए। तो ये देखिए अच्छे से बिल्कुल पक गए हैं। अब इनको निकाल लेंगे एक छलनी के अंदर एक्स्ट्रा ऑयल छोड़ते हुए। तो इसी तरीके से सभी स्नैक्स हैं जो बना लेंगे। तो बहुत सिंपल आसान है। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप इसे टमाटो केचप या दही के साथ भी खा सकते हैं। दही से भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें। तो इस तरीके से ज़रूर से बनाकर देखना, बच्चों को और बड़ों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएँगे। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you.